तो चलिए दोस्तों आज सिखेंगे आई हेट लाव स्टोरी मुवी से बिन तेरे का रिप्राइज वर्जन विटार का बहुत ही सुन्दर पीस है तो चलिए आई हेट लाव स्टोरी लेना है हमको सेकंड लेना है अमको सेकंड प्रेट फॉर्थ स्ट्रिंग में इंडेक्स अब करना क्या है फॉर्थ और थर्ड स्ट्रिंग दोनों इंडेक्स से दबाने हैं तो मैंने क्या किया यहां बजाया चौथा तीसरा स्ट्रिंग और रिंग लिया चौथी फ्रेट में थर्ड श्रिंग पर और इसको करना है पांचवी फ्रेट तक स्लाइड अब इंडेक्स लिया मैंने फौर्थ फ्रेट थर्ड स्ट्रिंग अब पांचवी फ्रेट से सात्वी फ्रेट तक और चौथे स्ट्रिंग पर स्लाइड करना है एक ही स्ट्रोक से तीन सुर प्रोडूस होने चाहिए और ये action fraction of second में होनी चाहिए तो वो slide का tone clear सुनाई आए रहेगा सब combine कर रहा हूँ अब second fret में वापस shift हुए चौथे string पर अब मैंने slide किया second से लेके hip fret तक index से और वापस गया हूँ single stroke second fret four string में अब सब combine करते है इतना clear है हमने क्या किया index ring दूसरे और चौथी fret में फिर little को लिया पांचवी fret से नौवी fret तक slide फिर साथवी fret में middle अब किया पांचवी fret से चौथी fret तक उल्टा slide फिर से धहन दीजिए अब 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 पांचवी fret से साथवी fret तक slide है पांचवी से साथवी fret तक slide फिर वापस पांचवी fret में एक single stroke और second fret और string में single stroke सब combine कर रहे है समझ में आ गया इतना clear हो गया होगा दोस्तों तो आगे चलते हैं अब लेना है second fret third string index तो हमने क्या किया अभी index, ring, little दो, चार और पांचवी fret पे आए ये finger अब little को पांचवी fret से नववी fret तक slide करना है same यही loop as it is repeat करना है सिर्फ ये जो little हमने नववी fret तक slide किया था second time पांच से लेके direct बारवी fret तक slide करना है third string पे second loop वापस यहाँ slide करने के बाद एक single stroke बजाना है अब दोनों लूप साथ में combine करते है इसके बाद इंडेक्स गया नववी fret थर्ड स्ट्रिंग अब क्या किया? middle आया दसवी fret में यहाँ पे भी करना है slight bend फिर लेना है little थर्ड स्ट्रिंग बारवा fret और index नववी fret में तिसरी इतार पे अब अब साथ में से लेके नववे fret में slide करना है सीधा उल्टा single stroke में यह action speed में cover होनी चाहिए तो वो tone clear produce होगा वापस अब थोड़ा आराम से बता रहा हूँ और slow करते है और सब combine करते है पहले से अब अब यहाँ पे पांचवी fret से चौथी fret तिसरे स्ट्रिंग पे उल्टा slide करना है और वहाँ पे करना है hammer उसके बाद करना है pull off फिर लेना है little चौथे स्ट्रिंग में साथवी fret में फिर middle लेना है चौथे ही स्ट्रिंग में पांचवी fret में फिर middle गया पांचवा fret पांचवी स्ट्रिंग यहां से साथवी fret तक slide करना है middle से ही सब combine करके बता रहा हूँ तो हमको लेना है पांचवी fret से साथवी fret तक slide फिर middle पांचवी fret में फिर index तीसरी fret में और वापस index दूसरी fret में वापस एकदम आराम से बता रहा हूँ इसके बाद चौथी fret तीसरा string index अब हमने किया है तीसरे string पे index बजाने के बाद यहां पे hammer याने index बजाया middle से hammer किया और वहीं रुखे finger को उठाना नहीं है वहीं दबा के रखना है फिर वापस index और चौथे string में पांचवी fret में लेना है middle यही sequence लिया हमने twice दो बार अब लिटील से साथवी fret से नववी fret तक slide है और वापस साथवी fret में आके लिटील पे single stroke बजाना है सब combine करके बता रहा हूँ लिटील पे दो stroke लेने के बाद यहाँ पे slide करना है और वापस लिटील साथवी fret में आया सब वापस रिपीट कर रहो आपके लिए इसके बाद middle गया पाचवी fret चौथा string मिडल लिटील बाद में index और middle तीसरी string में आया आपके लिए पाचवे और साथवी प्रेट में, चौथे स्ट्रिंग में, उसके बाद, इंडेक्स, मिडल, इंडेक्स, मिडल, अब लिटिल लेना है, सात्वी प्रेट, तीसरे स्ट्रिंग में, और इसको नववी प्रेट तक स्लाइड करना है, अब सेम कॉंसेट्ट, सेम फंडा, कि सात्वी प्रेट तक सिंगल स्ट्रोक में, असेंड, डिसेंड, स्लाइड करना है, सब कंबाइन कर रहा हूँ, और अब इंडेक्स गया, तीसरी प्रेट, पहले स्ट्रिंग में, अब क्या किया मैंने, तीन से लेके सात्वी प्रेट तक किया मैंने, स्लाइड, और आठवी प्रेट में, मिडल को मैंने किया है, हैमर, अब कॉंसेट यह है कि यह जो तीसरी प्रेट में हमारा इंडेक्स है, वो बजाने के बाद थोड़ा सा लेट स्लाइड करना है, तब तक वहां वो साउंड, टोन, क्लियर बचता रहे,